हेलो नमस्कार सभी सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel crack exam Purvi पर। आज की क्लास के अंदर जो HTET का एग्ज़ाम आपका दो और तीन अक्टूबर को, उसके लिए प्रैक्टिस पेपर जो आपके पीआरटी लेवल हो या फिर टीजीटी हो या फिर पीजीटी की बात करें तो नब्बे क्वेश्चन है, आप सभी को पता है सेम है। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए डायरेक्ट क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा प्रैक्टिस पेपर नंबर वन है बाल विकास और शिक्षा शास्त्र, जो पार्ट वन है, आप सभी को पता है तीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हुए डायरेक्ट क्लास को शुरू करते हैं। आप भी चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को दबा लेना। लास्ट के अंतिम 25 दिन तक हम लगभग 30 से ज़्यादा प्रैक्टिस पेपर आपको करवा देंगे। क्वेश्चन नंबर वन देखिए, एक प्रक्रिया जिसके द्वारा माता पिता यह मान लेते हैं कि उनके बच्चों के सभी गुण सकारात्मक है, क्योंकि एक गुण सकारात्मक होता है, वो क्या कहलाता है। इस साइड इंग्लिश के अंदर आप यहाँ से भी चेकआउट कर लेना। इसका जो राइट आंसर होगा कंटेस्ट इफेक्ट बोलते हैं, यानी कि संदर्भ प्रभाव। ऑप्शन एक राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन विकास के बारे में सत्य नहीं है अभी। Which of the following is not true about development. तो इसका राइट आंसर हो जाता है डियर ऑप्शन नंबर फोर, विकास विशिष्ट से सामान्य की ओर होता है। ये विकास के बारे में कथन असत्य है। बाकी तीनों है जो क्रिया का फल होता है और व्यवस्थित श्रृंखला का अनुगामी भी होता है। विकास एक व्यक्तिगत प्रक्रिया भी होती है। नेक्स्ट है, अधिगम की प्रक्रिया को सबसे अधिक प्रभावित करेगा, यानी कि what effect is the most to learning process. इसका राइट आंसर आ जाएगा अटेंशन, यानी कि अवधान। ऑप्शन एक इसका राइट आंसर है। अगला है, अधिगम निर्योग्यता का लक्षण है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आ जाएगा अवधान संबंधी विकार भी। ऑप्शन सी राइट है। एक बालक है जिसका मानसिक स्कोर 110 है, वह पढ़ाई के अंदर अच्छा नहीं है, तो पूछ लिया वो बालक है वो किस कैटेगरी के अंदर आएगा, यानी कि उसको नॉर्मल चाइल्ड के नाम से जाना जाएगा, यानी कि सामान्य बालक। ऑप्शन एक राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कवि, लेखक और दार्शनिक स्पिनगर के सामाजिक शास्त्रीय दृष्टिकोण के अनुसार व्यक्ति के किस प्रकार में शामिल है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा डियर ऑप्शन नंबर टू, सैद्धांतिक, ऑप्शन टू राइट हो जाएगा, यानी कि थियोरेटिकल। निम्नलिखित में से कौन सा कथन है रुचि के बारे में सत्य नहीं है। रुचि के बारे में कौन सा कथन इन चार ऑप्शन के अकॉर्डिंग सही नहीं होगा। तो रुचियां हैं वो व्यवहार के अंदर आकर्षण और विकर्षण का प्रतिबंध नहीं होती। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, non verbal intelligence test can be used for. अशाब्दिक बुद्धि प्रशिक्षणों का प्रयोग किया जा सकता है किसके लिए? ऑप्शन नंबर टू राइट हो जाएगा, अशिक्षित व्यक्तियों के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए डियर, क्वेश्चन नंबर नाइन, किसी व्यक्ति के द्वारा अपना अस्तित्व बुलाकर किसी दूसरे व्यक्ति के गुणों और अवगुणों का अनुकरण करना क्या कहलाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा तादात्म्यकरण भी। ऑप्शन नंबर फोर राइट हो जाएगा, यानी कि आइडेंटिफिकेशन। बाल अपराध मनोविज्ञान के प्रतिपादक पूछ लिए कौन हो जाएंगे? करेक्ट आंसर हो जाएगा dear option number four Cesare Lombroso. Next है एरिक्सन के अनुसार बच्चों का जो मनोसामाजिक विकास आठ चरणों से होता है, कक्षा तीन का छात्र और जो उसकी आयु है नौ साल के लगभग है, विकास के किस चरण से मेल खाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा डियर परिश्रम बनाम हीनता, ऑप्शन एक राइट है। बाल विकास का कौन सा सिद्धांत यह बताता है कि जिन बच्चों के अंदर जो औसत से अधिक वृद्धि होगी वे शारीरिक सामाजिक संवेगात्मक विकास में काफ़ी आगे बढ़े हुए पाए जाते हैं। ये बाल विकास का कौन सा सिद्धांत है? इस सिद्धांत को बोलते हैं प्रिंसिपल ऑफ इंटर रिलेशनशिप, यानी कि परस्पर संबंध का सिद्धांत। ऑप्शन एक राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है नवीन ज्ञान और नवीन अनुभव अर्जन करने की प्रक्रिया ही अधिगम, यह परिभाषा किस मनोवैज्ञानिक के द्वारा दी गई थी? इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा डियर ऑप्शन नंबर थ्री वुडवर्थ भी। जब अनुबंधन की प्रक्रिया में अनुबंधित उद्दीपक और स्वाभाविक उद्दीपक को एक साथ प्रस्तुत किया जाता है, विधि पूछ ली क्या कहलाएगी? करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर वन सहकालिक अनुबंधन। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन मैकडूगल के द्वारा वर्णित मूल प्रवृत्ति कौन सी होगी? करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सारे हो जाएंगे, जिसके अंदर जिज्ञासा, पलायन और गौरव सारे शामिल हो जाएंगे। ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। राम पाँच वर्ष का है जो पत्थर को संजीव मानना शुरू कर देता है। जीन पियाजे के अनुसार राम का व्यवहार पूछ लिया किस प्रकार होगा। यहाँ पर जो बच्चे की आयु है वो पाँच वर्ष दर्शाई गई है, उसकी आयु पाँच वर्ष दर्शाई गई है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा डियर जीन पियाजे के अनुसार जीववाद भी। ऑप्शन टू राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है वाइगोत्स्की के अनुसार वह कार्य जो अकेले बालक के लिए अत्यधिक कठिन है परंतु किसी प्रौढ़ और अधिक कुशल साथी की सहायता से करना संभव होता है, यह क्या कहलाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा स्केफोल्डिंग भी। ऑप्शन टू राइट हो जाएगा। विशेष अवधि के दौरान विकास प्रगति करता है लेकिन इस अवधि के समायोजन के लिए विराम करता है, यह किस प्रकार के नियम को अनुसरण करता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा चक्राकार प्रगति का सिद्धांत भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, राम और श्याम दो बच्चे हैं जिनकी आयु समान है परंतु उनके सामाजिक और मानसिक विकास में काफ़ी अंतर है, यह विकास किस सिद्धांत के कारण होता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा डियर ऑप्शन नंबर थ्री व्यक्तिगतता का सिद्धांत बोलेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेसिक शिक्षा हेतु महात्मा गांधी ने किस पाठ्यक्रम पर बल दिया था? बेसिक शिक्षा हेतु महात्मा गांधी के अनुसार करेक्ट आंसर हो जाएगा हस्तकला केंद्रित, ऑप्शन नंबर वन राइट हो जाएगा, यानी कि हैंडक्राफ्ट सेंट्रल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मनोवैज्ञानिक थोरनडाइक के व्यक्तित्व को किस आधार पर बांटा है भी? मनोवैज्ञानिक जो थोरनडाइक थे उन्होंने व्यक्तित्व को किस आधार पर बांटा है? करेक्ट आंसर हो जाएगा चिंतन और कल्पना शक्ति के आधार पर, ऑप्शन वन राइट है। दो विद्यार्थी एक ही अवतरण को पढ़ते हैं फिर भी उसके बिल्कुल भिन्न अर्थ लगाते हैं, तो इसके बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य होगा? दो विद्यार्थी हैं, एक ही अवतरण को पढ़ते हैं फिर भी उनके जो अर्थ होते हैं वो अलग-अलग बताते हैं। करेक्ट आंसर हो जाएगा डियर ऑप्शन नंबर थ्री, संभव है क्योंकि व्यक्ति के अधिगम को विविध कारण विभिन्न विधियों से प्रभावित करते हैं। डोल्टन विधि के प्रतिपादक पूछ लिए कौन है? डोल्टन विधि करेक्ट आंसर हो जाएगा option number two Helen Parkhurst भी। नेक्स्ट है, बुद्धि प्रशिक्षण को जो मापता है वही बुद्धि है, परिभाषा किसके द्वारा दी गई है? करेक्ट आंसर हो जाएगा डियर ऑप्शन नंबर थ्री बोरिंग के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसके अंदर मिलान करना है। यहाँ पर कुछ साइंटिस्ट हैं और दूसरी तरफ जो सिद्धांत दिए गए, यानी कि हम बात करें क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, जो ब्रूनर होंगे ये संप्रत्यय उपलब्धि और जो ओसुबेल होंगे ये हो जाएंगे अग्रिम संगठन शिक्षक प्रतिमान। अगला है हमारे पास ग्लेजर, ये हो जाएंगे बुनियादी प्रशिक्षण वर्तमान और गोर्डन हो जाएंगे साइंटिफिक शिक्षण वर्तमान, यानी कि इसका राइट आंसर आ जाएगा डियर ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा अभी। आगे क्वेश्चन है, एल्बर्ट बंडूरा के अनुसार निम्नलिखित में से पूछ लिया चार परिस्थितियां आवश्यक हैं, उन परिस्थितियों को सही क्रम के अनुसार बताना है, कौन सा करेक्ट आंसर होगा। एल्बर्ट बंडूरा के अनुसार अगर बात करें, सबसे पहले अवधान यानी कि अटेंशन, उसके बाद में रिटेंशन यानी कि धारणा, उसके बाद में पुनरुत्पादन, फिर अनुप्रेरणा, लास्ट के अंदर मोटिवेशन आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन बी, प्रयोजना विधि के पद क्रमशः होते हैं, यानी कि किस प्रकार उनको दर्शाएंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, इसके अंदर सबसे पहले आ जाएगा हमारा चयन और उद्देश्य, उसके बाद हम बात करें आयोजन, उसके बाद अगर बात करें तो क्रियान्वयन, उसके बाद अगर बात करें तो मूल्यांकन और लास्ट के अंदर आ जाएगा लेखा जोखा। ऑप्शन नंबर टू डियर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, पियाजे ने बुद्धि को किसके प्रति समायोजन योग्यता के रूप में परिभाषित किया था? पियाजे ने अगर बुद्धि की बात करें तो करेक्ट आंसर हो जाएगा डियर ऑप्शन नंबर वन भौतिक और सामाजिक पर्यावरण भी। निम्नलिखित में से किसमें न्यूनतम अवधान की आवश्यकता होती है? किसके अंदर न्यूनतम अवधान की आवश्यकता होती है? Question twenty nine right answer आ जाएगा हैबिट के अंदर यानी कि आदत के अंदर, ऑप्शन एक राइट है।
प्रेरणा का स्रोत निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? प्रेरणा का स्रोत निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसके अंदर आदत, इसके अंदर करेक्ट आंसर आ जाएगा अभी ऑप्शन एक डी राइट है। अगला पार्ट आपका हिंदी का पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इस बार आपको पता है गद्य से रिलेटेड क्वेश्चन आने हैं और कविता से रिलेटेड, इसी प्रकार सेम इंग्लिश के अंदर भी आपके पोइम से रिलेटेड और अनसीन पैसेज से रिलेटेड आपके क्वेश्चन आने वाले हैं। तो इसके अंदर जो ये शब्द दिए गए हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखिए, सामंजस्य शब्द के अंदर संधि पूछ ली कौन सी होगी? तो इसके अंदर जो संधि होगी डियर राइट आंसर हो जाएगा हमारे पास ऑप्शन नंबर थ्री व्यंजन संधि। रात भर जागना स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है। रेखांकित शब्द को पहचानिए, यानी कि बर को पहचानना है, बर क्या चीज़ हो जाएगी? करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारे पास संबंध सूचक अवयवी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस शब्द के अंदर उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? Question number thirty three right answer आ जाएगा उपकार। कौन सा शब्द शुद्ध बताया गया? इन चार ऑप्शन के अकॉर्डिंग बात करें तो अभीष्ट हो जाएगा। छात्रों ने परिश्रम किया वे उत्तीर्ण हो गए, इस वाक्य का मिश्रित वाक्य के अंदर चेंज करना है। डियर राइट आंसर आ जाएगा जिन छात्रों ने परिश्रम किया है वे उत्तीर्ण हो गए थे। द्विकर्मक क्रिया का वाक्य पूछ लिया कौन सा होगा? द्विकर्मक क्रिया की अगर बात करें इसके अंदर करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा संगीता ने राधा को पुस्तक दी। किस विकल्प के अंदर सभी शब्द संज्ञा से बने विशेषण हैं? Question number thirty seven correct answer हो जाएगा हमारे पास पौराणिक, मानवीय और लखनवी भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा समासिक पद सही नहीं है? तो थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है, राइट आंसर आ जाएगा हमारा बा अदब अदब तक भी। राम स्वावलंबी छात्र है, उसे जितना कार्य करना होता है उतना वह स्वयं कर लेता है। इस वाक्य के अंदर कौन सा सर्वनाम बताया गया है? राम स्वावलंबी छात्र है। थर्टी नाइन क्वेश्चन है, यानी कि निजवाचक, अन्यवाचक और संबंधवाचक, ये सारे करेक्ट आंसर हो जाएंगे। संयुक्त वाक्य पूछ लिया कौन सा होगा? Question number forty right answer हो जाएगा अध्यापक आया किंतु विद्यार्थी चले गए। इसके अंदर जो किंतु है वो दो वाक्यों को जोड़कर यानी कि संयुक्त वाक्य बनाया गया। निम्नलिखित में से स्पर्श संघर्षी कौन सा होगा? इसके अंदर करेक्ट आंसर हो जाएगा dear option number three correct हो जाता है जय भी। ऋषि शब्द का बहुवचन पूछ लिया क्या होगा? Question number forty two right answer हो जाएगा ऋषियों। राकेश के द्वारा पत्थर लिखा जाता है, वाच्य का भेद बताइए। Question number forty three right answer हो जाएगा कर्मवाच्य। शिक्षक की देश को भ्रष्टाचार से मुक्त कर सकता है और इस वाक्य के अंदर उचित निपात को बताना है। Question number forty four right answer आ जाएगा ही। अगला क्वेश्चन है, कर्मधारय समास का उदाहरण नहीं है। फोर्टी फाइव नंबर जो क्वेश्चन दिया गया है करेक्ट आंसर हो जाएगा दिन और रात भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर इंग्लिश लैंग्वेज से रिलेटेड। इस बार मैं बता दूं आपको ये जो प्रैक्टिस पेपर है ये प्रीवियस ईयर प्रैक्टिस पेपर था। अब की बार एच बी एस ई ने थोड़ा सा चेंज किया, यानी कि मैं बता दूं आपको गद्य से और इंग्लिश के अंदर बात करें तो अनसीन पैसेज आएंगे आपके पाँच पाँच क्वेश्चन वहाँ से आने वाले हैं। तो ये हम इसलिए कर रहे हैं भी अगर आपके क्वेश्चन चार पांच क्वेश्चन इस टाइप के आए तो आपकी और भी ज़्यादा प्रैक्टिस हो जाएगी। Fill in the blanks with most appropriate modal, यहाँ पर बताना भी कौन सा मॉडल का यूज होगा। He Khalistan play football when he was young भी, जब वो जवान था तब वह फुटबॉल खेलता था। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू आ जाएगा, यानी कि he used to play, option two right है। Choose the correct set of article बताना है, यहाँ पर आर्टिकल कौन सा आएगा। Crime is on Khalistan increase, question number forty seven right answer आ जाएगा। Crime is on an increase भी ए ई आई ओ यू, तो यहाँ पर एन का यूज होगा, ऑप्शन नंबर टू राइट हो जाएगा। Which of the following perhaps one two three and four given below each sentence should replace the underline perhaps to make the sentence grammatically correct. We meet him immediately after this session in which he had been given a nice speech. यहाँ पर जो डार्क लाइन की गई है इसका आंसर हमारे पास 48 नंबर क्वेश्चन है, हैड गिवन आ जाएगा, यानी कि बीन का यूज नहीं होगा, ऑप्शन फोर राइट है। अगला सेंटेंस क्वेश्चन दिया गया हमारे पास, which of the option given below is the correct passive voice from following, यानी कि इसकी पैसिव वॉइस के अंदर बदलेंगे तो you did not respect him, इसका जो करेक्ट आंसर आएगा डियर ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा। He has not been respected by you, option four right है। अगला क्वेश्चन हमारे पास, have you done your homework, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The teacher said to the boys, choose the correct reported speech के अंदर बताना है। तो इसका जो राइट आंसर होगा डियर ऑप्शन नंबर वन हो जाएगा। The teacher said to change हो जाएगा आस्कड के अंदर the boy whether they had done their homework भी। अगले के अंदर है रॉन्गली स्पेलिंग या इनकरेक्ट स्पेलिंग बोल सकते हैं। राइट आंसर हमारे पास omitted, option one dear right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 52 भी, चूज द करेक्ट प्रीपोजिशन से रिलेटेड क्वेश्चन आ गया। Mary passed me Khalistan her bicycle, question number 52 right answer हो जाएगा। यहाँ पर एट का यूज होगा, ऑप्शन वन राइट है। Choose the correct form verb complete the sentence, यानी कि कौन सी वर्ब का यूज करेंगे तो ये सेंटेंस है वो कंप्लीट हो जाता है। Question number 53, as soon as Ramesh comes home, option two right हो जाएगा। अगला हमारे पास which one the adjective in the following sentence give this chocolate to the crying baby, यानी कि ये जो चॉकलेट है जो बच्चा चिल्ला रहा है उसको देना है, तो इसके अंदर एडजेक्टिव यानी कि विशेषण पूछ लिया। 54 नंबर क्वेश्चन है, क्राइंग हमारे पास राइट आंसर आ जाएगा। Choose the part of the sentence that is grammatically incorrect, यानी कि कौन सा सेंटेंस है वो गलत है, ग्रामर की तरफ से देखें या फिर हिंदी के अंदर बात करें, अशुद्ध वाक्य पूछ लिया। 55 नंबर क्वेश्चन है, we will pack not only, यहाँ पर रॉन्ग आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है, fill in the blanks the growing number of the visitor Khalistan the footpath. Question number 56 है, राइट आंसर हो जाएगा is damaging भी। Monday is the first day Khalistan the week, यानी कि जो मंडे होता है वो फर्स्ट डे होता है किसके बाद, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा 57 का राइट आंसर ऑप्शन नंबर 1 का यूज होगा अभी। Monday is the first day होता है ऑफ द वीक का, यानी कि सप्ताह का। खालिस्तान गांधी जी, खालिस्तान इन राजकोट भी। Question number 58 right answer हो जाएगा डिड गांधी जी, यानी कि क्वेश्चन मार्क है तो क्वेश्चन मार्क से पहले वहीन व्हाट ये तो यूज आएंगे नहीं। Did Gandhi ji study in Rajkot, option number 2 right हो जाएगा। Choose the correct own transfer for the word given below, protect, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2 डिजर्ट भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, drunk milk is the good for health, इसके अंदर वर्क कौन सी आएगी, करेक्ट आंसर हो जाएगा डियर हमारे पास option number 4 drinking milk is the good for health भी। नेक्स्ट देखिए पार्ट 3 हमारे पास जो क्वांट यानी कि मैथ के क्वेश्चन आ जाएंगे 10 और 10 आएंगे रीजनिंग के और 10 आएंगे आपकी हरियाणा जीके। तो इसका जो हम पार्ट 2 है जो ये मैथ के क्वेश्चन देख रहे हो आप और साथ के अंदर रीजनिंग के क्वेश्चन है, इसका पार्ट 2 इसी वीडियो के बाद आपको कवर करवा दिया जाएगा। तो इसके अंदर जो रीजनिंग के क्वेश्चन है वो भी हम अगली वीडियो के अंदर कर लेंगे। हरियाणा जीके आपकी 10 नंबर की आने वाली है वो देख लेते हैं। हरियाणा के वन विभाग की अध्यक्षता करने वाली देश की प्रथम महिला पूछ ली कौन होंगी, करेक्ट आंसर हो जाएगा डियर ऑप्शन नंबर 2 करेक्ट हो जाएगा अमरिंदर कौर। नाहर वन्यजीव अभ्यारण्य हरियाणा के किस जिले के अंदर है, करेक्ट आंसर हो जाएगा रेवाड़ी के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा सिनेमा के इतिहास के अंदर पहली फिल्म पूछ ली कौन सी थी, हरियाणा सिनेमा के इतिहास के अंदर पहली फिल्म हो जाएगी Harphul Singh Jat Julani, option number 1 correct हो जाएगा। अगर ये पूछे पहली सफलतम फिल्म पूछ ले तो चंद्रावल हो जाएगी। हरियाणा सरकार ने 2022 को किस वर्ष के रूप में मनाने की घोषणा की थी, राइट आंसर आ जाएगा सुशासन अंत्योदय वर्ष भी। हरियाणा से राज्यसभा के कितने सदस्य मनोनीत होते हैं, 5 सदस्य होते हैं।
राज्यसभा के पूछे पाँच, अगर लोकसभा के पूछ ले तो हो जाएंगे दस भी। हरियाणा तिलक साप्ताहिक पत्रिका के संपादक पूछ लिए कौन थे? 86 का राइट आंसर हो जाएगा हमारे पास श्री राम शर्मा। समाज सुधारक पंडित बस्तीराम का जन्म पूछ लिया कहाँ पर हुआ था? करेक्ट आंसर हो जाएगा खेड़ी सुल्तान गांव के अंदर। गुरुग्राम के अंदर जो माता देवी शीतला मंदिर है, जो गुरु द्रोणाचार्य की पत्नी थी, इनका निर्माण पूछ लिया और ये गुरुग्राम के अंदर है। करेक्ट आंसर हो जाएगा 1650 ईस्वी के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है डियर, कितनी संख्या वाले गांव में स्ट्रीट लाइट और सीवरेज योजना के तहत नगरीय सुविधाएं उपलब्ध करवाई जाएगी? करेक्ट आंसर हो जाएगा जिस गांव की जनसंख्या दस हज़ार से अधिक हो। हरियाणा बजट 2022-23 के अनुसार सर्वाधिक पैसा किस क्षेत्र के अंदर किया जाएगा? ये 90 जो क्वेश्चन है राइट आंसर आ जाएगा कृषि के अंदर। और इसकी आंसर की के साथ आपको ये pdf है, अपना टेलीग्राम चैनल है Crack Exam Purvi, यहाँ पर pdf आपको डाल दी जाएगी। और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं स्टैटिक जीके से रिलेटेड, वो भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। कल की क्लास के अंदर फिर एक नया प्रैक्टिस सेट करेंगे और इसके मैथ और रीजनिंग के क्वेश्चन है, इसको पार्ट टू के अंदर कवर करवा दिया जाए। उम्मीद यही करेंगे क्लास को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। आपके द्वारा किया गया एक लाइक एक शेयर इस सीरीज को कंटिन्यू करने के अंदर बहुत सारी हेल्प मिलेगी। भगवान करे आप सभी का दिन शुभ हो।